StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है करम योगी दिवाकर बोथरा और मैं आप सबका स्वागत करता हूं। ये video I think it would be sufficient. अगर कोई भी बच्चा कंफ्यूज, कंफ्यूजन से गुजर रहा है कि सोशलॉजी लेना चाहिए कि नहीं, और अगर कोई बच्चा ऑलरेडी सोशलॉजी लेके बैठा है, क्लासेस भी कर चुका है और कंफ्यूजन है कि यार इसका एग्जैक्टली अप्रोच नहीं समझ में आया, इसका कंटेंट तो समझ में आया, this 10 to 15 minutes would only, we will only discuss about what exactly you need to approach. We'll not discuss about the course at StudyIQ, we'll more discuss about the approach towards sociology. सबसे पहली चीज मैं आपको क्लैरिफाई करना चाहूंगा इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले, वो ये है कि 99% of the people who take sociology, they don't have the background of sociology. तो सबसे बड़ी दिक्कत यहां पे ये आ जाती है कि वो अप्रोच नहीं समझ में आता। जब आप, आप एक इंजीनियर हो तो आपको इंजीनियरिंग का अप्रोच पता है, बट वो सोशलॉजी की अप्रोच ठीक से नहीं समझ पाते हैं वो शॉर्ट स्पैन ऑफ 5 मंथ्स के अंदर। दूसरी चीज, सोशलॉजी में जो मेजॉरिटी क्राउड है, जो बच्चा है, एस्पिरेंट है, जो चूज कर रहा है ऑप्शनल, वो मेजरली इस रीजन से चूज कर रहा है कि ये शॉर्टेस्ट ऑप्शनल है। अगर मैं आपको बोलूं कि हाँ सोशलॉजी ले लो, दिवाकर सर का कोर्स ले लो और ये शॉर्टेस्ट है, खत्म हो जाएगा, नहीं। अगर आपने पूरी studyiq के अंदर सारे ऑप्शनल्स देखे हैं तो मुझे लगभग साढ़े पांच से छह महीने लगते हैं इस ऑप्शनल को कवर करने के लिए, जिसमें पॉलिटिकल साइंस जैसे बड़ा बड़ा ऑप्शनल पहले ही साढ़े चार महीने, तीन महीने, पांच महीने में खत्म हो जाता है। इससे शायद आपको यह समझ में आना चाहिए, अरे नहीं यार इतना टाइम लग रहा है, मैं हिस्ट्री खत्म कर लूंगा, मैं ज्योग्राफी खत्म कर लूंगा, मैं एंथ्रो या कुछ और खत्म कर लूंगा। अब ये आप बैठ के सोचो कि अगर कोई टीचर आपको ऑप्शनल खत्म कराने पे ही आए तो 36 दिन में सोशलॉजी खत्म हो सकता है, लेकिन अगर वो जल्दी चीज में खत्म हो जाता है तो क्या आपके पास वो अप्रोच डेवलप हो पाएगी? बिकॉज जीवन के अंदर जो अप्रोच है, अप्रोच को एकदम क्लियरिटी पे लाने के लिए आपको समय देना पड़ता है। सिलेबस खत्म करना ही गोल अगर किसी टीचर का, या फॉर दैट मैटर टीचर से अधिक आपकी जितने भी एस्पिरेंट है, अगर आपका ये गोल है तो मेरे हिसाब से कहीं ना कहीं वो ऑप्शनल लेना चाहिए जिसके अंदर शायद डेढ़ दो महीने के अंदर खत्म हो जाए, कोई लिटरेचर जैसा हुआ। क्योंकि जब आपको बैठ के रट्टा ही मारना है, बिकॉज जो खत्म करना चाह रहा है वो बच्चा शायद रट्टे की तरफ ही जा रहा है, अंडरस्टैंडिंग का तो शॉर्ट स्पैन में डेवलप होने का कोई स्कोप ही नहीं बचता है। तो आई वुड से सोशलॉजी के अंदर बहुत बड़ा डेप्थ है। आप नंबर्स को बहुत इजीली खत्म कर सकते हो, लेकिन नंबर्स के बीच में जब रिलेशनशिप एस्टैब्लिश करते हो ना, तो उसके अंदर वक्त लगता है। और sociology being one of the most analytical discipline, it enhances and broadens the scope of your mind to such an extent That you are able to understand, you will develop an opinion on goddamn anything, चाहे वो आईआर हो चाहे वो इंटरनल सिक्योरिटी हो। समाज से बाहर तो कुछ भी नहीं है। समाज को समझ लिया, सब चीजों को समझ लिया। तो प्लीज मेक श्योर, अगर कोई बच्चा सिर्फ सोशलॉजी को छोटा ऑप्शनल लेके चल रहा है तो शायद एक गलती कर रहे हो आप, वो आप बैठो और समझो और उसे थोड़ा सा वर्कआउट करो अगर आपको सच में शिद्दत से इस एग्जामिनेशन को पार लगाना है तो। अब सोशलॉजी के अंदर कुछ क्वेश्चंस है स्टूडेंट्स के माइंड में, अप्रोच क्या होनी चाहिए, ड्यूरेशन कितना लगता है, आंसर राइटिंग कैसे करनी चाहिए, कब करनी चाहिए, नोट्स मेकिंग कैसे करनी चाहिए। आज ये वीडियो में नेक्स्ट टेन मिनट्स में हम ये सारी चीजें डिस्कस करते हैं। सबसे पहले देखें तो जब एक एस्पिरेंट होता है, <clears throat> सोशलॉजी अगर आप लेने की सोच रहे हो तो आपके पास एग्जैक्टली होना क्या चाहिए और आपको डेवलप करनी क्या है इस चीज के अंदर। जो होना चाहिए वो होता है आपका राइट नोट्स, आएंगे क्या होता है ये, और जो आपको डेवलप करनी है वो है एक सोच, सोशलॉजिकल अंडरस्टैंडिंग, सोशलॉजिकल अवेयरनेस। और दूसरी चीज है आपको आंसर राइटिंग स्किल पैदा करनी है, डेवलप करनी है, बट वो एक दिन में नहीं होने वाला। आप में से कोई भी बच्चा अगर जीएस का या सोशियो का आंसर या जो भी आपका ऑप्शनल है उसको लिख रहा है, अगर आप पहले दिन ही बेस्ट के ऊपर आप चीफ फोकस कर रहे हो तो आपका फिलोसफी ही गलत है लाइफ के अंदर। ये सोशो वोशो तो बहुत छोटी सी चीज है यार, एग्जाम में upsc तो it's like it's like it's a molecule in the entire world. आपका अप्रोच फिर लाइफ के अंदर सही नहीं रहा है, आपकी सोशलाइजेशन सही पैटर्न से नहीं हुई है फिर, सॉरी टू से दैट, क्योंकि एक स्किल जो है प्रैक्टिस से आती है। अब वो प्रैक्टिस शॉर्ट स्पैन में अगर आप चाहते हो कि पांच आंसर लिख के मैं धुरंधार सोशोलॉजिस्ट या फिर आंसर राइटर बन जाऊं, it's like you are living in utopia world, और वो आपको पे करेगा जब आप एग्जामिनेशन में बैठोगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि राइट नोट्स क्या है जो मेरे पास होनी चाहिए जब मैं किसी भी सब्जेक्ट को स्टार्ट करता हूं। जीएस को जब आपने स्टार्ट किया तो आपने एनसीईआरटी देखी, चीजें देखी या कुछ और देखी जिससे आपने स्टार्ट किया, डेवलप किया और अवेयरनेस पैदा की उस चीज की। अब सोशलॉजी के अंदर ये राइट नोट्स क्या है, यहां पे दो कंफ्यूजन है स्टूडेंट्स को। पहले, क्या सर हम बुक्स रेफर करें या फिर किसी कोचिंग के नोट्स रेफर करें? अब ये दोनों चीज कारगर साबित हो सकती है डिपेंडिंग आपका सर्कमस्टेंसेस कैसा है। मेरे लिए ये पेन जो है राइटिंग इंस्ट्रूमेंट हो सकता है, लेकिन आपके लिए ये पेन जो है एक डिस्टर्बेंस क्रिएट कर सकता है। आपके लिए ये पेन कहीं ना कहीं कोई एक पर्टिकुलर कॉफी को घोलने का साधन बन सकता है। आपके सर्कमस्टेंसेस से इसकी यूज पता चली। अब अगर हम सीधा सा बोल रहे हैं कि टॉपर्स ने बोला ये पढ़ लो तो ये पढ़ लो, अरे भाई टॉपर के सर्कमस्टेंसेस क्या आपके सर्कमस्टेंसेस सिमिलर है? आपने कभी क्यों नहीं सोचा ये बैठ के?
कोई बच्चा अगर चौथे अटेम्प्ट में टॉप मार रहा है और फर्स्ट अटेम्प्ट वाला बच्चा उसको फॉलो कर रहा है, तो वो तीन साल की शिद्दत और मेहनत उसका क्यों नहीं फॉलो करता पहले कि नहीं भाई इसको इस इस लेवल पे आने के लिए इसने ये तीन साल में क्या किया, पहले जाके वो तो देख लूं मैं, इसने उस साल क्या किया, हमको लगता है उसी से रिजल्ट आ जाएगा। नहीं, उससे रिजल्ट इसलिए आया क्योंकि वो तीन साल तक जलता रहा उन चीज के पीछे। तो बुक्स किसे पढ़नी चाहिए? अब जहां पे आते हैं हम सोशियोलॉजी में, सोशियोलॉजी के अंदर कोई प्रिसाइज बुक लिस्ट तो नहीं है जो आपको एक किताब में सारी चीजें कवर कर दी। अब थियरीज के लिए जॉर्ज रिट्जर है, stratification, ethnicity, power and politics, work and economic, इन सब के लिए ब्लू कलर हारलम्बस है, वर्क एंड इकोनॉमिक के लिए ऑरेंज कलर हारलम्बस है, रिसर्च मेथोडोलॉजी के लिए एक अलग किताब है। पेपर टू में जाएं तो एक एक स्कॉलर की एक एक टॉपिक पे किताब है। अब ये ये मुनासिब नहीं है कि अगले डेढ़ साल या दो साल में भी आप कवर कर सको, क्यों? डेप्थ है उनके अंदर ज्यादा है और उतनी जरूरत बनती भी नहीं है आपकी कि एक एक टॉपिक की एक एक किताब पढ़े। Social background of Indian nationalism एक छोटा सा टॉपिक है जो हर साल हर अल्टरनेटिव ईयर बीस मार्क का आ रहा है और उसको किताब को पढ़ोगे तो करीबन करीबन साढ़े चार सौ पन्ने हैं। क्या कोई सेंस बन रहा है साढ़े चार सौ पेजेस के अंदर दो महीने देके वो बीस मार्क का क्वेश्चन जो हर अल्टरनेटिव ईयर में पॉसिबिलिटी आ रहा है, हर ईयर में नहीं। अब ये बुक्स किसको पढ़नी चाहिए और नोट्स किसको पढ़नी चाहिए, पहले इसको टैकल कर लेते हैं, because कहीं ना कहीं मेजोरिटी जनता यहां पे शॉर्टकट खोज रही है। देख लेते हैं भाई कोई शॉर्टकट दिखाई दे रहा है क्या यहां पे। एक एग्जाम्पल लेते हैं, मैंने एक कोचिंग क्लास की, मैंने मेरे नोट्स बनाए और उस नोट्स के बेसिस पे मैंने अपनी स्टडी को आगे बढ़ाया। अब ये नोट्स मेरे लिए बहुत ही ज्यादा कारगर साबित होंगे। इस बच्चे को कभी भी बुक्स के ऊपर जाना ही नहीं चाहिए अनटिल एंड अनलेस उसे लग रहा है कि उसकी कोचिंग के नोट्स अच्छे नहीं है, अच्छे से उसने बनाए नहीं है, या फिर whatever aspect it could be. अब ये बच्चा जब कोचिंग क्लास जाता है, नोट्स बनाता है या नोट्स मिलते हैं इसे कोचिंग क्लास से, वो ज्यादा यूटिलाइज कर पाता है, because class कोई भी नोट्स जो है एब्सोल्युटली कनेक्टेड होते हैं अपने क्लासेस से। अब जब आप वो क्लास में बैठे नहीं हो और आप सिर्फ नोट्स पढ़ो तो आपको आधा ज्ञान मिल रहा है। मतलब जो विजिबल रियलिटी है वो तो समझ में आ रही है, जो इनविजिबल उसके पीछे का अंडरस्टैंडिंग था जो एक लाइन में उधर कह के चले गए नोट्स के अंदर, वो शायद आधे घंटे तक किसी टीचर ने, किसी शिक्षक ने डिस्कस किया होगा क्लास में। तो इमेजिन करो एक बच्चा जो कोचिंग अफोर्ड नहीं कर पा रहा है, अगर वो इस नोट्स पे रिलाई कर रहा है तो उसका सबसे पहला ब्लंडर वहीं पे कमिट हो गया, because he is following somebody else notes and he is not having an awareness in what, what context those notes were written and what is the depth behind those, uh, those notes which are largely present. तो अगर आपने कोचिंग नहीं की है तो किसी कोचिंग के मटेरियल को बेस नहीं बनाना है, फिर आपको किताबों पे ही आना है। लेकिन अगर आप किसी कोचिंग में जा रहे हो तो शायद पॉसिबिलिटी है अगर वो नोट्स कंप्लीट है तो आपके लिए बहुत बेहतर रामबाण बन सकते हैं आपके सोशियोलॉजी की तैयारी में।
लेकिन let's assume अगर मुझे किताबों पे आना है तो सर फिर मैं कैसी किताबें को फॉलो करूं, कौन सी किताब को फॉलो करूं? I would suggest on my personal experience कि रैदर देन आप किताबों को फॉलो करो, आप इग्नो बीए का मटेरियल पूरा पढ़ लेते हो तो आपका पेपर वन और पेपर टू का 90% टॉपिक कवर हो जाता है। अगर फिलहाल किसी के दिमाग में यह क्वेश्चन आया 10% वाला क्या, तो आज ही UPSC की तैयारी को छोड़ दो आप। I am sorry to से, आज छोड़ दो, आप नहीं हो इसके कैपेबल। क्यों नहीं हो? क्योंकि आप आज भी 10% के पीछे भाग रहे हो। आप ये भूल जाते हो कि 300 मार्क ही टॉप मार्क पे आ जा रहा है। That is 50% of the total score in the paper. I mean it's somewhere around 50% we can say that. हो क्या रहा है? वो 10% जरूरी ही नहीं है आपको। वो 10% आप इधर उधर से सिर्फ एक अंडरस्टैंडिंग भी डेवलप कर लोगे तो that's perfectly fine, लेकिन वो 90% पे ग्रिप अगर है तभी 300 पे टच करोगे। कोई ऐसा शख्स है यहां पे कि 90% को टचअप कर दिया और 10% को एक्सपर्टाइज करके पढ़ लिया तो ठीक है मैं हो जाएगा? नहीं, ये, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है आपके साथ। पूरी जनता 10% के पीछे भाग रही है, 90% को तो कोई भाव ही नहीं दे रहा है, और इसीलिए 90% जनता बाहर हो जा रही है और वो 10% जनता जो 90% पे फोकस कर रही है वो अंदर आ रही है, और आप अपना पूरा का पूरा यूथ इसी तैयारी के अंदर बर्बाद और झुलस देते हो। इधर सबसे पहली चीज आपको इग्नो बीए फॉलो करना चाहिए। सर लेकिन अभी जो किताबों के नाम लिए वो किताबें बढ़िया नहीं है, फैबुलस किताबें हैं वो। हारलम्बस के अंदर अगर आप पहले दफा ही पढ़ने जाओगे तो मैं ये अज्यूम कर रहा हूं कि जिसने कोचिंग नहीं की है वो हारलम्बस जब उठाएगा, हारलम्बस के अंदर समवेयर अराउंड 900 पेज आपको पूरे पढ़ने पड़ेंगे। पेजेस 1100 है, बिब्लियोग्राफी और हटाऊं तो 900 पन्ने तुमको कहीं ना कहीं पढ़ने हैं। जब आप 900 पेजेस पढ़ोगे, उस 900 पेजेस में रफली 1000 प्लस स्कॉलर्स होंगे। एक एक स्टडी कोई 6 पेज की है, कोई एक पैराग्राफ की है। आपको वो स्टडी और स्कॉलर तो समझ में आ गया, लेकिन आपको कॉन्टेक्स्ट अप्लाई करने का नहीं आएगा वहां पे। और इसलिए मैं नहीं बोलता हूं कि वो इतनी डीप चीजें पढ़ो फिलहाल, जबकि आपका पहले अवेयरनेस ही नहीं है सोशियोलॉजी के लिए। तो सर क्या ये बोलना चाह रहे हैं पहले इग्नो बीए खत्म करें फिर किताब पढ़े? नहीं, उतना मौका UPSC देगी ही नहीं आपको, क्योंकि इग्नो बीए ही कम से कम साढ़े ढाई हजार से तीन हजार पेजेस तक का है। इसको खत्म करने के बाद ये पढ़ने की न तो एनर्जी है, और अगर आपने इसको शिद्दत से पढ़ लिया तो आप रियलाइज भी कर लोगे इसकी जरूरत भी नहीं पड़ती है। लेकिन फिर एक प्रॉब्लम आती है कि ये फ्रीली अवेलेबल सोर्स है और हमारी ह्यूमन साइकोलॉजी कहती है कि नहीं इसको कौन पढ़ेगा यार। दिक्कत तो यही है, सबसे बेस्ट चीज को हम छोड़ देते हैं क्योंकि वो फ्री अवेलेबल है। कोई ज्ञान अगर आपको फ्री में दे रहा है तो वो वैल्यू नहीं कर रहा है। अगर वहीं पे 500 रुपए चार्ज करके ये सेशन ले रहा होता तो आप एक एक वर्ड बड़े ध्यान से सुनते इधर।
तो make sure if a student has done a coaching institution, then he should largely make the notes as a base, provided he feels those notes are complete, the syllabus has been completed. लेकिन if you have not taken a coaching institution, refer IGNOU BA. इस, <coughs> इसके साथ में आप इसको रेफर करते जाओ तो इन नोट्स से शायद स्ट्रक्चर मिल जाएगा। अगर आपने कोचिंग नहीं है तो यहां पे कोई ये नोट से आप कभी कुछ निकाल नहीं पाओगे, लिख के रख लो मेरे से ये बात। तो there are students जो हर कोई अफोर्ड नहीं कर पा रहा है कोचिंग, उसके लिए freely the best source available is IGNOU, और इससे बेहतर सोर्स नहीं है। एकदम आइडियोलॉजिकली फ्री लिखा गया है ये बुक, और मेजॉरिटी जो आपके करेक्ट करेंगे वो इन्हीं यूनिवर्सिटी से प्रोफेसर होंगे, तो कहीं ना कहीं वो भी स्ट्रैटेजिकली मैच हो जाता है। तो as far as the notes are concerned, please make sure आपको ये पढ़ना है। बट अब सवाल ये आता है कि इसमें बहुत कंटेंट है सर, क्या हमको खुद के नोट्स बनाने चाहिए इससे पढ़ने के लिए? तो देखते हैं, नोट्स सर्टनली बनाने चाहिए तुम्हें। आज मैं आपको एक सिंपल तरीके से बताता हूं, कोई भी बच्चा अगर सोशियोलॉजी स्टार्ट कर रहा है या कर चुका है, रिवीजन मोड पे है, कंसोलिडेशन फेज पे है, तो इस तरीके से नोट्स बनाए। ये मान लेते हैं किताब है, किताब के दो पन्ने होते हैं, left hand side and right right hand side. Right hand side को दो पार्ट में डिवाइड करो, सत्तर परसेंट तीस परसेंट ऐसा कुछ रेशियो रख लो। इस राइट हैंड साइड के अंदर आप क्या लिखोगे? कोई टॉपिक जब आप पढ़ रहे हो, मा-, मान लो कि gender as a form of stratification आपने पढ़ा, उससे रिलेटेड एग्जाम्पल जो आप पढ़ रहे हो, चाहे जिस भी किताब में पढ़ रहे हो या कोई क्लास भी ज्वाइन करके रखी है, नोट्स इस तरीके से बनाओ। उस gender as a form of stratification का जब कोई टीचर एग्जाम्पल देता है, किसी लेक्चर में एग्जाम्पल देखा या फिर किसी नोट्स में देखा, एग्जाम्पल्स लिखने हैं तुम्हें सबसे पहले। इधर टॉपिक लिखा, एग्जाम्पल्स, उस टॉपिक से रिलेटेड कोई कोई स्कॉलर के कुछ अच्छे स्टेटमेंट्स अगर आपको पता चलते हैं तो वो स्टेटमेंट्स लिखो यहां पे, क्योंकि वो स्टेटमेंट्स अधिकतर क्वेश्चन भी बन जाते हैं और कई बार आपका इंट्रो और कंक्लूजन भी सर्व करता है पर्पस। और लास्ट चीज जो इस left hand side, right hand side के लेफ्ट पार्ट में लिखोगे वो है इंटीग्रेशन। आप किसी क्लास में बैठे और टीचर बोलता है इस टॉपिक को इस वाले टॉपिक में भी यूज करना है, वो write that integration then and there. Majority student क्या करते हैं, वो इंटीग्रेशन नहीं, टीचर के मुंह से स्कॉलर लिखा हुआ लिख लेते हैं, वो इंटीग्रेशन को तवज्जो नहीं करते, हाँ हाँ मैं कर लूंगा, लेकिन तीन दिन के बाद वो भूल ही गए कि टीचर ने इंटीग्रेट किससे किया था। पॉइंट is, सिर्फ ये तीन चीजें लिखनी है तुम्हें, और इसके जो तीस परसेंट वाला मार्जिन है वहां पे जो टॉपिक पढ़ रहे हो उसके सारे प्रीवियस क्वेश्चन लिखते चले जाओ, ताकि जब आप टॉपिक पढ़ रहे हो तो आपको क्लैरिफिकेशन हो कि क्या पैटर्न में क्वेश्चन आया और ये जो मेरे कंटेंट है क्या इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं। सर लेफ्ट हैंड साइड में क्या करना है? लेफ्ट हैंड साइड में जिस टॉपिक को पढ़ा, जैसे हमने एग्जांपल लिया gender as a form of stratification, उसकी समरी लिख दी इधर कि gender as a form of stratification होता क्या है, मीनिंग क्या है, नेचर क्या है, डायमेंशंस क्या है, कंक्लूजन्स क्या है, कुछ अच्छे से फैक्ट्स क्या है।
अब ये किताब लास्ट मोमेंट में आपको इतनी मदद करेगी कि इस टॉपिक को अब मैं अब सिम, सिंपल से इसकी इंपॉर्टेंस समझाऊं तो मान लो gender as a form of stratification, content यहां है, इंटीग्रेशन एग्जाम्पल और स्टेटमेंट्स यहां है, प्रीवियस ईयर्स यहां है। लास्ट में आपको पूरी की पूरी एक बर्ड्स आई व्यू मिल जाती है इस नोट से। तो चाहे आप हरलंबस पढ़ रहे हो, चाहे आप इग्नो पढ़ रहे हो, या फिर किसी संस्था से जुड़े हो और कोचिंग कर रहे हो, नोट्स ऐसे ही बनने चाहिए आपके। Because if you make the right notes, that would serve the purpose in your examinations. Because many times मैंने खुद देखा है, बड़ी बड़ी कोचिंग इंस्टीट्यूशंस होती है, रनिंग नोट्स लिखता जाता है बच्चा क्लास के अंदर और एट the end चार महीने के बाद उसी नोट्स को जलाता तो नहीं है, गिरा जरूर देता है। खुद के नोट्स, अरे यार ये समझ ही नहीं आ रहा कैसे लिखा है मैंने, because वो नोट्स आपने स्ट्रेटेजिकली नहीं बनाया, वो बनाते चले गए क्योंकि भेड़ चाल चल रही थी कि सब लिख रहे हैं मैं भी लिखूंगा। भी बैठ के लेक्चर को सुना नहीं, आप नोट्स पे ही व्यस्त रहे। तो वो चालीस पचास हजार रुपए जो फीस दी ना आपने, वो नोट्स बनाने के लिए फीस दी, वो बेवकूफी की, क्योंकि वही नोट्स तो जेरोक्स मिल जाता। एक और सिंपल साधारण टेक्निक बताता हूं। अगर कोई बच्चा ऑफलाइन कोचिंग इंस्टीट्यूशन ज्वाइन कर रहा है, जहां पे भी जिस कोचिंग को ज्वाइन कर रहे हो ना, उस कोचिंग को स्टार्ट करने से पहले उस कोचिंग के पिछले सेशन के नोट जेरोक्स राजेंद्र नगर में बहुत मिल जाते हैं। पूरा जेरोक्स मंगा लो, आठ सौ, नौ सौ, हजार जो भी लगे। और जब टीचर आप पढ़ा रहा है वो नोट्स के चैप्टर्स वैसे ही खोल के रखो आप, और आपको रियलाइज होगा कि 90% कंटेंट सेम है। और वो 90% अगर ये नोट्स नहीं होते तो आप लिख रहे होते। अब वो उसको देख रहे हो, टीचर को सुन रहे हो, कोई एड ऑन कंटेंट है वहीं पे ऐड कर ले रहे हो। And now that's a trick. अरे सर ये तो बहुत बढ़िया बात बताई, क्यों? रीजन बीइंग ये एक्सपीरियंस रहा है मेरा। UPSC एकमात्र ऐसा फील्ड है कि बिना एक्सपीरियंस से कोई टीचर यहां पे स्टार नहीं बन सकता है। और सीधी सी बात है, मैं मानता भी नहीं हूं टीचर्स को स्टार होना चाहिए। टीचर स्टार तब बनता है जब उसके बच्चे चमकते हैं। आजकल बहुत सारे यूट्यूबर स्टार्स बने घूम रहे हैं as a star teachers. No, that's not the case. कोई टीचर स्टार तब होता है जब उसके बच्चे स्टार्स हों। और ये छोटी छोटी टेक्निक्स ना इज इंपॉर्टेंट. तो कोई बच्चा गांठ बांध के रख लो, ऑफलाइन कर रहा है, ये नोट्स पहले मंगवा लो जिसको भी ज्वाइन कर रहे हो आप, और उसके साथ साथ क्लास में बैठो, आपका नोट्स भी बेटर हो जाएगा, आपका अंडरस्टैंडिंग भी बेटर हो जाएगा। लेकिन पेपर टू में एक और तरीका बताता हूं कि पेपर टू में कई बार क्या होता है, थिंकर्स नहीं होते हैं आपके पास। जो लिमिटेड थिंकर्स है कंफ्यूजन में आ जाता है, क्योंकि वही थिंकर्स कहीं ना कहीं हर टॉपिक पे रिपीट हो रहा है। तो चाहे मान लो अब लुई डुमो है, वो कास्ट पे भी बोल रहे हैं, क्लास पे भी बोल रहे हैं, एग्रीकल्चर पे भी बोल रहे हैं, अनटचेबिलिटी पे भी बोल रहे हैं, कंफ्यूजन हो, हो जाता है एक बच्चे को जब क्वेश्चन आता है लुई डुमो में। सॉरी, इसमें क्या करना है आपको रामबाण बताता हूं। पेपर वन के लिए पॉसिबल नहीं है, क्योंकि पेपर वन में फिर कहीं ना कहीं छह महीने इसको बनाने में लग जाएंगे। पेपर टू में ज्यादा से ज्यादा दस दिन पूरा पेपर टू सॉर्टेड आउट। जितने मेजर स्कॉलर्स आपने, मेजर इन द सेंस जो स्कॉलर आपने पेपर टू में लिखा है आपकी क्लास में, मान लो एम एस ए राव है, घनश्याम शाह है, एंद्रे बेतले है, लुई डुमो है, एम एन श्रीनिवास है, या एफ जी बेली है, कोई भी एक ऐसा स्कॉलर फॉर that matter, एक पेज बनाओ, सौ पेज की किताब डाल लो, छोटी सी बड़ी साइज की, एंद्रे बेतले हेडिंग लिखी, एंद्रे जेएस गुरे मान लो, caste, urbanisation, untouchability etcetera, पचास टॉपिक हो सकते हैं इधर। सारा का सारा जीएस गुरे ने कास्ट पे जो बोला इधर लिख दिया आपने, अनटचेबिलिटी इधर। अब ये दो पांच पेज में गुरे कंप्लीट। तो गुरे ने जितनी टॉपिक्स पे जो जो बोला है, जो आपके नोट्स में मेंशन्ड है, आपके पांच पेज में है। और इस किताब को डेली जब दस बीस पंद्रह पंद्रह बीस मिनट रिवाइज करोगे तो ये थिंकर्स को अप्लाई करना स्टार्ट कर दोगे। तो कल अगर upsc पूछता है Andre Beteille on social class structure, तो आप उतना ही लिखोगे, पूरा एंद्रे बेतले लिखना चालू नहीं कर दोगे जो आप नॉर्मली करते हो। पेपर टू में ये पॉसिबल है क्योंकि लिमिटेड नंबर ऑफ थिंकर्स है, पच्चीस तीस थिंकर्स में पूरा का पूरा पेपर टू का दुनिया घूमता रहता है। पेपर वन में कम से कम मैं पावर एंड पॉलिटिक्स पूरे के पूरे पेपर वन में साढ़े पांच सौ स्कॉलर कराता हूं क्लास के अंदर, वो पॉसिबल नहीं है यहां लिखना। तो लगभग सौ पेज के अंदर आपके पूरे पेपर टू थिंकर, सौ तो ज्यादा बोल रहा हूं, पूरे के पूरे सॉर्टेड हो जाएंगे। एक एक थिंकर पांच पेज भी लोगे, हर टॉपिक का थिंकर वहीं पे मिल जाएगा। बस में चलते वक्त, खाना खाते वक्त रिवाइज करते रहो, मजे लेते रहो। This was how you should make your notes, which can give you an edge during your examinations and your revision and preparation, especially the consolidation phase. दूसरा आता है कि इंटीग्रेशन। अब सोशोलॉजी में बच्चा पहले दिन जब क्लास को you know join करता है ना, हर बार पहले दिन बोलता सर इंटीग्रेट कैसे करना। भाई मेरे को एक बात बताओ, इंटीग्रेट कब कर पाओगे? पहले कंटेंट तो डेवलप करो। कंटेंट डेवलपमेंट के बाद सर करंट कैसे इंटीग्रेट करना है? क्यों पहले दिन ही सोशोलॉजिस्ट बन गए हो क्या यहाँ पे? करंट कैसे इंटीग्रेट करना है, पहले दिन से बच्चे का फोकस रहता है इंटीग्रेट कर लूं मैं, वो अंडरस्टैंडिंग पे कभी एम्फसाइज नहीं करता है। इंटीग्रेशन फिर भी अगर आप लेवल पे पहुंच गए हो तो एक सिंपल सा तरीका है, इनफैक्ट I believe एक ओनली मात्र तरीका है इंटीग्रेशन का, कि जब भी कोई एक टॉपिक पढ़ा, फॉर एग्जाम्पल डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी पर पांच सौ चीजें पढ़ी आपने सपोज, इस डेमोक्रेसी को पढ़ने के बाद में आपको कम से कम पंद्रह बीस मिनट देने चाहिए। एक सिलेबस का कॉपी निकाल के रखो, डेमोक्रेसी का कंटेंट इस तरफ रहे आपके पास, ये सिलेबस से कनेक्ट करते रहो कि यार ये डेमोक्रेसी का ये जॉन स्टुअर्ट मिल कोई और पार्ट में यूज हो रहा है क्या, ये भाई साहब बॉटमोर ने जो बोला कहीं और यूज हो रहा है क्या, या फिर फॉर that matter <clears throat> किसी हरिहर मिश्रा ने जो बोला वो यूज हो रहा है क्या। Integration can only happen consciously. जब आप कॉन्शियसली किसी चीज को पढ़ के दिमाग में ये गोल कर लेते हो कि इसे इंटीग्रेट करना है, Come out from that fad कि integration is equal to current. No, current is just a part of it. And that current can only be applied in the content when you start first developing an integration skill. And that is only possible when you start connecting the syllabus, every topic with the syllabus after studying. तो नॉर्मली बच्चा क्या करता है, डेमोक्रेसी पढ़ ली, सीधा सीधा वो सिटीजनशिप में चला गया। नहीं, एक टॉपिक पढ़ा, आधा घंटा दो, सिलेबस को देखो, कनेक्ट करने की कोशिश करो खुद के वर्ड्स में। And when you are able to do that, वो किताब जो बनाई थी वहां इंटीग्रेशन में लिखते चले जाओ। Now that's the right way to integrate certain things in sociology. अब कुछ बेसिक्स जो मैं बताना चाहता हूं फटाफट आपको ध्यान में रखनी चाहिए, वो ये है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हमेशा रेफर करो किसी भी नई टॉपिक की जब शुरुआत हो रही है क्लास में या आप खुद कर रहे हो, ताकि आपको आइडिया आ जाए इस टॉपिक से मुझे निकालना क्या है। सेकंड, सोशियोलॉजी को हमेशा सबसे first thing in the morning करो, because sociology is an analytical discipline and as far as the you know spirituality, meditation, neuroscience and the psychology says, in the morning your brain is having an capacity to you know gain new things, new perspectives, new insights. लेकिन यही सोशियोलॉजी दोपहर को शाम को पढ़ने चलते हो तो सुबह तक आपका ब्रेन का एनर्जी एनालिटिक एनालिसिस करने का खत्म हो गया है। रात को फैक्चुअल चीजों की तरफ ज्यादा टिल्ट रहना चाहिए, सुबह सबसे पहले इसको पढ़ो और ये छोटे-छोटे बदलाव आपके जीवन के अंदर सोशियोलॉजी की तैयारी में काफी हेल्पफुल होंगे। सोशियोलॉजी में slow is the key. Don't run behind the syllabus. In fact, in the entire UPSC, if somebody stands me up and asks me कि what is the one thing which you want to recommend it to the student, go slow on it. Because आज तक इस दुनिया में किसी भी शख्स ने पूरा सिलेबस कवर नहीं किया होगा। क्यों? क्वांटिटी वाइज कर लिया होगा, सर ये सारे सब टॉपिक कवर्ड है मेरे, लेकिन उस सब टॉपिक के हर डायमेंशंस आज तक कोई कवर नहीं कर पाया। मैक्स वेबर को हमेशा याद रखना जीवन में। Weber says reality is vast, unorganised, dynamic and chaotic. एक पार्ट रियलिटी के पीछे का पूरा नहीं पढ़ पाते हैं हम, पूरी रियलिटी तो दूर की बात है, और आपकी पूरी रियलिटी है सिलेबस। सिलेबस का क्वांटिटी कवर कर सकते हो, उसका क्वालिटी जो है, डेप्थ जो है, हर बार नहीं कवर होगा। तो if you go slow you will have more depth, more clarity, and it is the clarity which gives you the marks, it's not the content. 99% of you would never ever recall what you have studied during your mains, and you will realise this once you have appeared your mains. पता चलता वहां पे कुछ और ही लिख के आते हैं हम, नोट्स तो काम ही नहीं आए। काम आई thought process, clarity. And the last thing I always say, first दिन से लिखना चालू करना चाहिए। नॉर्मली स्टूडेंट वेट करता है सिलेबस लिख लूं, ये कर लूं, वो कर लूं, ये कर लूं, नहीं, फट रही है आपकी, टू बी वेरी फ्रैंक। क्यों? आप में दम नहीं है, गट्स नहीं है अपने आप को इवैल्यूएट करना। आप सिर्फ अपने हव्वे में जीना चाहते हो कि मैंने, मेरे को बहुत अच्छे से आ गया है।
आज ये बच्चे जो जो लोग भी देख रहे हैं, अगर मैं अभी आपको पूछ लूं डेमोक्रेसी की डेफिनेशन क्या, 95% of you would not able to give me a definition, and all of the 95% would tell me, you know what, democracy is of the people, by the people, for the people. क्यों? तो पता ही नहीं है डेमोक्रेटिक एक पॉलिटिकल सिस्टम होता, वो होता क्या है। Democracy is a political system where the people get the regular opportunity to elect their representatives through free and fair election. ये परफेक्ट डेफिनेशन है। कहां से निकाली? एनसीईआरटी से निकाली। नहीं, उसको कौन इंपॉर्टेंस देता है सर? कुछ और डीपर कंटेंट बताओ, इससे डेप्थ है? तुमने और पांच चीजें पढ़ी, इससे ज्यादा डेप्थ थी उस डेफिनेशन में? निकाली कहां? बेस से निकाली, right from the first day, or else sociology is not for you. In fact, UPSC would not be for you, because if you keep on waiting for the syllabus to get finished, then I don't think then that's the right approach to at least take away civil services. अब लास्ट चीज, अभी सेल चल रही है सोशोलॉजी का, नवंबर का जो बैच है दिसंबर 12 को बंद हो जाएगा। Right now since there are 2 to 3 days sales, use the code DIVLIVE. और मैंने आपको अच्छे से बताया डिव लाइव की इंपॉर्टेंस क्या है। डिव लाइव जो कोड यूज करता है उसको मेरी पर्सनल मेंटरशिप मिलती है, बाकी किसी कोड में नहीं मिलेगी आपको। And you would have to take a screenshot by using this code and send it to me. Especially this applies to the general studies part. Sociology ke andar also, if you do anyways, I'm going to give you that mentorship. And yes, it's not something which is my individualistic interest. It is something to make you realize that every code has its importance, and this is one of the most important code. Thank you so much. Have a nice day. If any doubts, do leave the comments, uh, and I will definitely try to answer those up. Thank you.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।